जय माता दी, जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत हमारे खास कार्यक्रम में। आज हम लेकर आए हैं केतु ग्रह के बारे में। केतु ग्रह लगन से लेकर बारहवें भाव तक बैठकर क्या क्या फल देता है और क्या क्या आपको उसका लाभ होता है, आइए जानते हैं। केतु और राहु एक ही ग्रह है, एक ही धड़ होता है। गर्दन काट दी समुद्र मंथन के बाद आपने सुना होगा इसके माध्यम से। तो केतु की जो दशा होती है वो सात साल होती है और केतु यदि लगन में बैठा है तो आपके वाणी संबंधित जो आप बात करेंगे, कर्कश वाणी आपके अंदर आएगी, जिससे आपके काम खराब होंगे। दूसरा, आपके अंदर पेट में दिक्कत देता है। तीसरा, आपकी संतान मिसकैरेज कराता है। चौथा, आप अपने किसी के लिए चाहोगे, प्रेम करोगे, अपना मानोगे, उससे आपको धोखा दिलाता है। और लगन का केतु कहीं ना कहीं एक जीवन में बहुत सारे उतार चढ़ाव लाता है और बहुत सारी चीज़ों में ऐसा खड़ा कर देता है कि आप डिसीजन नहीं ले पाते कि क्या करें क्या ना करें। द्वितीय भाव का राहु धन बहुत दिलाएगा, अचानक से दिलाएगा, दोस्तों के माध्यम से दिलाएगा, कुटुंब से दिलाएगा, परिवार से दिलाएगा और हर चीज़ें कर ले। लेकिन कुटुंब के लिए आप थोड़ा सा कर्कश वाणी का प्रयोग करेंगे, उससे आपके दोस्त और आपके कुटुंब नाराज़ हो जाएंगे आपसे, क्योंकि आपकी जो वाणी है दोस्ती के प्रति आपकी वफादारी नहीं रहती है। आप उसके स्वार्थी बन के अपना काम निकाल के उनको आप साइड कर देते हैं। ऐसा मानना है अपने भाइयों के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने कुटुंब के लिए ऐसा व्यक्ति परफेक्ट पूर्ण समर्थन वाला नहीं होता है। आप कहीं ना कहीं आपकी टोनिंग वहाँ पर सेट नहीं बैठती है। द्वितीय भाव केतु। तृतीय भाव में यदि केतु विराजमान है तो आप किसी के लिए कितना जस कर देंगे, सारा सपोर्ट कर देंगे, फिर भी आपको नहीं मानता है, बोलेगा आपने मेरे लिए क्या किया है, आपको बड़ा कष्ट होता है। तृतीय भाव का जो राहु केतु होता है वो कहीं ना कहीं आपके जीवन में आपको डिस्टर्ब करता है या आपको अपजस दिलाता है, आपको टारगेट दिलाता है, जिसकी वजह से आप डिस्टर्ब रहते हैं। चतुर्थ भाव का जो केतु होता है, ऐसे में आपके जीवन में जन्म से आपका घर छूट जाता है। दूसरा, पढ़ाई लिखाई आपकी बाहर होती है और पढ़ाई लिखाई में आपको जाना कहीं था, केतु आपको कहीं ले जाता है, इसमें भी आपको सस्पिशन बनी रहती है। दूसरा, केतु पंचम का है तो ऐसे में संतान मिसकैरेज कराता है, आपकी कर्कश वाणी रहेगी, आपके बने बने काम आपके वाणी से ख़राब हो जाएंगे, आपका सपना बहुत बड़ा होता है और आपका जो पताका है, झंडा, आप बहुत लहराएंगे और जीरो में आप पैदा होते हैं, उसके बाद आप हीरो बनते हैं, यानी पिता का नाम कमाते हैं और आपके जीवन में जो सपना होता है आपका पूरा होता है।
षष्ठ भाव का जो केतु होता है, ऐसे में आपको कर्जा, रोग, रुकावट बनी रहेंगी, जिसको आप चाहेंगे, मानेंगे, विश्वास करेंगे, उससे आपको विश्वासघात होता है, जिससे आपको नुकसान होता है। और आपके अपने लोग आपसे मिलेंगे, आपसे साथ बात करेंगे और दोस्ती किसी और से निभाएंगे, आपका खाएंगे, बजाएंगे कहीं और। केतु यदि आपका सप्तम में विराजमान है तो ऐसे में क्या होता है कि शादी आपकी विलंब से होती है और आपकी जो पति पत्नी की टोनिंग है वो कर्कश वाणी की बना रहता है। आप कुछ बोलेंगे वो कुछ बोलेंगे, एक संबंध एक साथ स्वर नहीं रहता है, आपसी में तालमेल बिगड़ा रहता है। दूसरा, आप यदि व्यापार करते हैं या व्यापार में सबके साथ राजनीति करते हैं, साझेदारी करते हैं, तो उसमें भी आपको सफलता नहीं मिलती है, उनकी आपके दोनों की लास्ट में लड़ाई हो जाती है। अष्टम में यदि केतु आपका विराजमान है तो ऐसे में क्या है कि व्यक्ति के अंदर बहुत ज़्यादा ऐसे व्यक्ति किसी विश्वास नहीं करता है, किसी की बात नहीं मानता है, ओवर कॉन्फिडेंस लेके चलता है, लेकिन लास्ट में उसको हताश हो जाता है, उसके काम बहुत विलंब से होते हैं और कभी-कभी वाणी दोष लग जाता है, बना बनाया काम वाणी से ख़राब हो जाता है। तो ऐसे व्यक्ति को अपने वाणी में नियंत्रण रखना चाहिए, मतलब साफ़ सुथरा बोलना चाहिए और कम बोलना चाहिए, गुस्सा नहीं करना चाहिए। नवम का केतु यदि आपके विराजमान है तो ऐसे में क्या है कि आपका भाग्योदय होता है, झंडा लहराएगा। ऐसा व्यक्ति अपने कुल दीपक मतलब कुल का नाम कमाएगा, पिता का नाम कमाएगा और ऐसे व्यक्ति का तरक्की शादी के बाद तरक्की हो जाती है। दसम का केतु जो भ्रमण करेगा आपके में रहेगा दसम भाव में, तो ऐसे में आपके सब कुछ करते हैं आप, स्टार्टिंग आपकी धुआंधार होती है, लेकिन लास्ट में आपका एक एक काम खराब हो जाता है जिससे आपको दिक्कत रहती है। तो आप वाणी पर नियंत्रण रखें और आपका नाम बहुत ज़्यादा होगा पर काम आपका ज़्यादा नहीं होगा। एकादश भाव का यदि केतु है ग्यारहवें भाव का, तो केतु एक छाया ग्रह है, तो एकादश भाव में जो केतु विराजमान रहेगा तो आपको बहुत सारी चीज़ों को लाभ देगा। भूमि, भवन, ठेकेदारी, लाइजिंग, कमीशन का काम है, व्यापार का काम आपको कराएगा, नौकरी में लाभ दिलाएगा और बहुत जल्दी आपकी कोई नई टेक्निकल चीज़ों में जोड़कर आपका बहुत ज़्यादा नाम कमाएगा, जिससे आपको लाभ मिलता है। और आप अपने बड़े भाइयों के लिए सेवा करते हैं, परिवार को लेकर चलते हैं, उससे आपको सफलता मिलती है। केतु यदि बारहवां है तो मोक्ष का कारक होता है। ऐसे व्यक्ति का जो है विदेश यात्रा जाना सुनिश्चित होता है, विदेश यात्रा जरूर होगी। दूसरा, अपने नाम का, अपने परिवार का, अपने परिवार में अपने पिता का नाम कमाएगा और अपने जीवन में एक नई छाप बनाएगा, नया झंडा लहराएगा और बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करेगा। उनके पास पैसा कितना भी आप दे देंगे पर बचेगा नहीं, पैसा बहुत जल्दी खर्च करते हैं ऐसे लोग जिनका केतु बारहवां होता है। उनको ध्यान रखना है कि हमें अपने कैसे तरीके से पैसे को बचाना है। दूसरा, कोई वाणी संबंधित यदि कोई चीज़ आप बताते हैं, किसी को शेयर कर देते हैं तो आपका वो काम नहीं होता है, आपको गुप्त रखना है। आपको देवी की आराधना करना है, जिसके करने से केतु ग्रह प्रसन्न होंगे, उनको लाभ मिलेगा। केतु धनु राशि में उच्च का होता है और केतु जहाँ जहाँ बैठता है उसके अकॉर्डिंग, कुंडली के अकॉर्डिंग आप पहले उसको देखें, समझें, कोई कोई बहुत से लोग क्या करते हैं कि केतु का कैट साइड रतन होता है वो पहन लेते हैं, वो लाभ नहीं करता है। कहाँ कहाँ बैठकर केतु क्या क्या फल देता है उसके अकॉर्डिंग ही आपको पहनना है, तब आपको उसका लाभ मिलता है। केतु अचानक से सफलता दिलाता है, जीवन में नाम कमाता है, राजनीति हो, व्यापार हो, नौकरी हो, प्रमोशन हो, सब चीज़ें बहुत जल्दी जल्दी जस्टिफाई करता है। लेकिन उसकी जो डिग्री है, उनका जो भाव में बैठना, दृष्टि संबंध है, इन सारी चीज़ों को देखने के बाद ही आप देख पाएंगे कि आपको कैसा लाभ करेगा। तो पहले इसमें वीडियो को लास्ट तक देख के सब्सक्राइब करें, सभी को भेजें और देखें अपनी पत्रिका से मिलाकर कि हमारा केतु कहाँ विराजमान है और उसका क्या फल है। ठीक है, उसके हिसाब से फिर हमारे संस्थान के माध्यम से आप पूछ सकते हैं, हम आपको बताएंगे कैसे आपको लाभ मिलेगा। अपना ध्यान रखें। जय माता दी।
आप आचार्य पंडित रामअवतार मिश्रा से विविध प्लेटफॉर्म के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। यूट्यूब चैनल है Vaidik Jyotish Sansthan, Facebook ID Vaidik Jyotish Sansthan, WhatsApp number है nine six five zero nine two five seven one six. हमारी वेबसाइट है W W dot astro Vaidik dot com. हमारी मेल आईडी है Vaidik Jyotish Sansthan fifteen at the rate Gmail dot com.